Matplotlib grid and histograms आज हम स्टडी करेंगे तो इंपोर्ट कर दिया है हमने। नेक्स्ट हम सीखेंगे Grid, उसके एक्सेस, कलर, लाइन स्टाइल, ये सारी ग्रिड्स की आर्ग्यूमेंट है। और फिर एक्स लिमिट और वाई लिमिट की आपको अगर पूरे डेटा का ग्राफ नहीं चाहिए, कोई पर्टिकुलर लिमिट का ही ग्राफ चाहिए तो वो भी हम देख सकते हैं। फिर है हिस्टोग्राम्स और बिन्स, तो शुरू करते हैं Grid से। एक्स का डेटा क्रिएट करते हैं, let's see I for I in range ten और y is equals to I square ले लेते हैं, I into I for I in range ten और P L T dot plot x और y, then P L T dot show. तो यहाँ पर आप देखिए ये है हमारा ग्राफ। अब यहाँ पर हमें ग्रिड्स चाहिए, मतलब कि इसके पीछे एक्सेल में होती है ना ग्रिड्स, उस तरीके से Grid चाहिए। तो मैं यहाँ पर लिखता हूँ P L T dot grid. तो देखिए Grid आ गई है, जिससे डेटा को एनालाइज करना ईजी हो जाता है। मतलब आपको यहाँ पर देखिए इससे पता चल जाता है कि ये होगा five sorry four point four होगा ये, और ये ट्वेंटी, राइट। आपको इतना ध्यान से देखना नहीं पड़ता। फिर है उसकी एक आर्ग्यूमेंट, एक्सेस आर्ग्यूमेंट। तो उससे क्या होता है कि आप पर्टिकुलर एक्सेस में Grid ले सकते हैं। Let's say आपको सिर्फ और सिर्फ एक्स एक्सेस में Grid चाहिए या फिर सिर्फ वाई एक्सेस में Grid चाहिए, तो वो आप कर सकते हैं। Let's say P L T dot plot, और हम एक्स को ही ट्वाइस प्लॉट करते हैं, मतलब कि एक लीनियर लाइन आएगी हमारे पास। और P L T dot grid मैं यहाँ पर लिखता हूँ axis is equals to Y और फिर P L T dot show. तो यहाँ पर आप देखिए सिर्फ वाई एक्सिस में हमारी ग्रिड्स आई हैं। सिमिलरली आप एक्स के लिए भी कर सकते हैं, ये है सिर्फ एक्स के लिए। ओके, सो ये था एक्सिस। सेकेंड आर्ग्यूमेंट है कलर, लाइन स्टाइल और लाइन विड्थ, तो वो हम चेक करते हैं। यहाँ पर कलर, तो आप कलर प्रोवाइड कर सकते हैं कि आपको Grid का कौन सा कलर चाहिए। Let's say मैं यहाँ पर लिखता हूँ colour is equals to R, R stands for red. तो यहाँ पर रेड Grid आई है जो कि काफ़ी अच्छी लग रही है, लेकिन उसकी हाईलाइट ज़्यादा हो रही है, मतलब लाइन दिख नहीं रही है, it's okay. फिर लाइन स्टाइल, आप लाइन की स्टाइल चेंज कर सकते हैं। मैं यहाँ पर लिखता हूँ P L T dot plot और Grid में हम प्रोवाइड करेंगे लाइन स्टाइल, लाइन स्टाइल जो कि हमने सीख लिया ऑलरेडी। प्लॉट में जो लाइन स्टाइल्स होती हैं वही सेम लाइन स्टाइल्स है इसमें। Let's say double dash, मतलब कि डैश्ड लाइन आएगी, और लाइन विड्थ भी इसी में ले लेते हैं। तो line width, it is the width of the line. तो let's say मैं यहाँ पर लिखता हूँ फोर। तो यहाँ पर आप देखिए Grid काफ़ी विड्थ उसकी बढ़ गई है और उसकी लाइन स्टाइल डैश्ड हो गई है, राइट। तो ये है लाइन स्टाइल और लाइन विड्थ। फिर हम ये लाइन विड्थ खत्म हो गया। फिर हम देखते हैं एक्स लिमिट और वाई लिमिट। तो ये काफ़ी इंटरेस्टिंग होता है।
तो मान लीजिए आपके पास हम ओल्ड डेटा ही लेते हैं और प्लॉट करते हैं P L T dot plot X और वाई या फिर एक्स एक्स। तो आप देखिए यहाँ पर ज़ीरो से लेकर टेन तक का डेटा है हमारे पास, मतलब यहाँ पर ज़ीरो ज़ीरो है और यहाँ पर ये जो पॉइंट है that is ten ten. तो मान लीजिए आपको सिर्फ टू से लेकर सिक्स तक का ही डेटा देखना है, पूरा ग्राफ नहीं देखना है, क्योंकि क्या होता है डेटा मिलियंस का होता है, राइट। तो आप अगर पूरा डेटा लोड करके उसको ग्राफ में देखना चाहेंगे तो आपको समझ में ही नहीं आएगा, क्योंकि एक डेटा के ऊपर मल्टीपल डेटा स्टैक हो जाएंगे, राइट। तो ये इश्यू सॉल्व करने के लिए, यहाँ पर ये इश्यू नहीं है, लेकिन इसको सॉल्व करने के लिए ये फंक्शंस प्रोवाइडेड हैं बाय matplotlib. तो एक्स लिमिट में यहाँ पर टू पर पास करना है, let's say दो से लेकर छः तक, और वाई में भी सेम दो से लेकर छः तक। तो यहाँ पर आप देखिए यहाँ पर ये स्टार्ट हो रहा है दो से और ख़त्म हो रहा हो रहा है सिक्स पर, सिर्फ उतना ही डेटा में मिल रहा है, ओके। तो this is the use of X limit और वाई लिमिट। यहाँ पर एक काम करते हैं, हम बहुत ही वास्ट डेटा लेते हैं और फिर मैं आपको दिखाता हूँ कि क्या इश्यू आ सकता है। Let's say मैं यहाँ पर x is equals to लिखता हूँ एन पी नमपाई यूज़ करते हैं हम, इंपोर्ट करना पड़ेगा उसके लिए नमपाई को, import numpy as N P, यहाँ पर हमने कर दिया इंपोर्ट, और रैंडम डेटा जनरेट करते हैं थोड़ा, एन पी डॉट रैंडम, मैं यहाँ पर लिखता हूँ let's say rand integer, यहाँ पर ज़ीरो से लेकर थाउजेंड तक के मुझे चाहिए पाँच सौ इंटीजर्स, या फिर let's say पाँच सौ तक के सौ इंटीजर्स, थोड़ा सिंपल रखते हैं दो सौ। तो let's see कि जनरेट हो रहा है परफेक्टली एक्स, तो या जनरेट हो रहा है हमारे पास। तो 200 डेटा है हमारे पास, और वाई में भी जनरेट करते हैं कुछ, तो y is equals to, मैं यहाँ पर लिखता हूँ x plus और उसमें थोड़ा वेरिएशन डालते हैं, तो N P dot random dot randint, यहाँ पर ज़ीरो से लेकर पाँच सौ तक के डेटा है, राइट। तो हंड्रेड या फिर टू हंड्रेड तक का वेरिएशंस डालते हैं और उसकी भी टू हंड्रेड वैल्यूज़। एक काम करते हैं माइनस हंड्रेड से लेकर हंड्रेड, राइट। और अगर हम ये प्लॉट करें एक्स वाई, और इसको कमेंट कर देते हैं फॉर now. हाँ, तो ये देखिए ये कितना क्लटर्ड डेटा है, राइट। अब आप इसमें क्या क्या स्टडी करेंगे, तो आपको सिर्फ 200 से लेकर 300 तक का डेटा स्टडी करना, तो वो शायद आप कर पाएंगे। तो let's see, मैं यहाँ पर लिखता हूँ 200 से सिर्फ 300 तक का डेटा डिस्प्ले होगा। तो यहाँ पर थोड़ा, यहाँ पर एक्चुअली स्कैटर करना चाहिए, मैं यहाँ पर प्लॉट यूज़ कर रहा हूँ इसलिए आपको अजीब लग रहा है। यहाँ पर स्कैटर लिखता हूँ, स्कैटर I know हमने स्टडी नहीं किया अभी तक। यहाँ पर ये है स्कैटर, राइट। तो ये काफ़ी अच्छा दिख रहा है, राइट। अगर आप पूरा डेटा देखने चाहेंगे तो यहाँ पर देखिए इसको स्टडी करना डिफ़िकल्ट हो जाएगा। और वेट, हमने Grid तो पास करी नहीं अभी तक, P L T dot grid, right. तो इसको स्टडी करना थोड़ा डिफ़िकल्ट हो जाएगा। मान लीजिए आपको सिर्फ 200 से लेकर 300 के बीच का डेटा स्टडी करना है तो वो काफ़ी ईजी हो जाएगा। यहाँ पर आप देख सकते हैं कि कौन से डेटा पॉइंट्स कहाँ पर है, राइट। तो this is the use of X limit and Y limit. ये स्कैटर हम नेक्स्ट चैप्टर में देखिए, चैप्टर रेडी है, सिर्फ वीडियो बनानी है, स्कैटर हम सीख लेंगे नेक्स्ट चैप्टर में, ओके। फिर है हिस्टोग्राम्स। तो हिस्टोग्राम्स में दो एक्सेस नहीं होते हैं, इसमें सिर्फ आई बिलीव एक ही एक्सेस होता है। तो लेट्स से हम y को हिस्टोग्राम में पास करते हैं, P L T dot hist, और हमने y को पास किया मतलब कि डेटा को, और या दैट्स इट। तो ये हमारा हिस्टोग्राम। यहाँ पर आप देखिए इससे क्या पता चल रहा है कि माइनस हंड्रेड से लेकर ज़ीरो तक की हमारे पास अप्रॉक्सीमेटली सेवन वैल्यूज़ है, एट वैल्यूज़ है, राइट। फिर ज़ीरो से लेकर यहाँ तक मतलब कि फोर्टी तक I believe twenty seven values है। इस तरीके से हिस्टोग्राम्स आप देख सकते हैं। अब यहाँ पर एक आर्ग्यूमेंट होती है बिन्स आर्ग्यूमेंट। इसका क्या यूज़ होता है, यहाँ पर आप देखिए डिफ़ॉल्ट बिन्स आई थिंक टेन होते हैं। बिन्स मतलब कि नंबर ऑफ बार्स, यहाँ पर एक बार यहाँ पर शुरू हुआ, यहाँ पर ख़त्म हो गया, ये सेकेंड बार स्टार्ट हुआ, ये सेकेंड बार ख़त्म हो गया, तो दैट आर बिन्स। मैं यहाँ पर लिखता हूँ पी एल टी डॉट हिस्ट और इसमें प्रोवाइड करता हूँ हमारा डेटा वाई और बिन्स इज इक्वल्स टू, मैं यहाँ पर लिखता हूँ थर्टी, मतलब मुझे थर्टी बार्स चाहिए, तो यहाँ पर थर्टी बार्स आ गए हैं, राइट। तो ये तो आप कुछ भी डाल सकते हैं, ओके। तो दीज आर दी हिस्टोग्राम्स। तो आई होप आपको चैप्टर फोर समझ में आ गया होगा। एंड चैप्टर फाइव में हम सीखेंगे scatter plots, okay. Thank you.